तो गाइस, कहानी की शुरुआत में हमें एक लड़की महिका आनंदी को दिखाया जाता है। महिका आनंदी एक छोटे मोटे टीवी न्यूज़ चैनल में काम किया करती थी। महिका आनंदी को एक दिन बहुत ही बड़े फ़िल्म डायरेक्टर की कॉल आती है, जिसका नाम रघु वर्मा था। रघु वर्मा जहाँ पर उसको कहता है कि उसकी फ़िल्म रिलीज़ हुई है, जिसकी तुम्हें प्रमोशन करनी है। वो अपने एक बंदे से कहकर उसको आईफोन गिफ्ट में भी देता है। वहीं हमें दूसरी ओर एक लड़की जैस्मीन को दिखाया जाता है, जिसका गाना शूट हो रहा था और जहाँ पर जे जैस्मीन भी बहुत बड़ी Actress बनना चाहती है। जहीं पर हमें रघु वर्मा सेट पर दिखाया जाता है। जो रघु वर्मा है वो इस लड़की के साथ प्यार करता है, दोनों रिलेशनशिप में है और बहुत जल्द रघु वर्मा की फ़िल्म में इस लड़की को पेश किया जाएगा, यानी कि इसको लीड Actress के रोल में देखने को मिलेगा। वहीं दूसरी ओर हमें रघु के फादर विक्टर को दिखाया जाता है। जो विक्टर है वो अपने बेटे को बिल्कुल पसंद नहीं करता। इसके अलावा दोनों बाप बेटे एक दूसरे के साथ हर वक्त बहस ही करते रहते हैं, क्योंकि जहां पर जो विक्टर है वो पुराना ख्यालात रखता है और मूवीज़ को लॉन्ग लिव बनाना चाहता है, लेकिन जहीं पर उसका बेटा मूवीज़ में ग्लैमरस और मूवी की जो टाइमिंग है उसको शॉर्ट रखने में यकीन करता है, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग जो लोग हैं आजकल बहुत ज़्यादा लंबी मूवीज़ को नहीं देखते और सिनेमा में ग्लैमर ज़्यादा होना चाहिए, इसीलिए मूवी की टीआरपी बढ़ेगी। लेकिन जहां पर विक्टर की सोच बिल्कुल अलग है। दूसरी ओर हमें दिखाया जाता है कि रात को महिका का मेकअप किया जा रहा है। अब वो टाइम आता है जब वहाँ पर महिका ने इस मूवी के बारे में रिव्यू करना था, लेकिन जब वो इस मूवी के बारे में अच्छी अच्छी बातें कर रही थी, अचानक उसका पता नहीं दिमाग क्यों घूम जाता है और वो इस मूवी के बारे में अनाप शनाप बोलने लग जाती है। और गाइस आपको बता दें कि जो जो महिका है ये इस मूवी को लेकर अनाप शनाप इसीलिए बोलती है क्योंकि ये खुद भी मूवीज़ में काफ़ी दिलचस्पी लेती है और ये किसी भी मूवी का झूठा तारीफ़ नहीं करना चाहती। अब जहां पर ये मूवी के बारे में सब कुछ सच बोल देती है और मूवी के घटियापन के बारे में सब कुछ रिवील कर देती है। सभी लोग इसकी इंटरव्यू यानी कि इसके रिव्यू को बड़े ही अच्छे से सुनते हैं और देखते ही देखते अगले दिन इसका जो टेलीकास्ट यानी कि रिव्यू है वायरल हो जाता है और सभी जगह इसके चर्चे होते हैं। वहीं दूसरी ओर रघु को भी इसके इंटरव्यू के बारे में पता चल जाता है। वहीं पर अगले दिन महिका आनंदी अपने दोस्त से मिलती है। वहां पर उसका दोस्त उसको कहता है कि तुम्हें मूवी के बारे में अच्छा रिव्यू करने को कहा गया था, लेकिन तुमने मूवी के बारे में सच्चा रिव्यू कर दिया, जिस कारण तुमने बहुत बड़ी गलती की। तभी महिका को मैसेज आता है कि उसकी जॉब चली गई है। महिका को अब अपनी मॉम का कॉल भी आता है, क्योंकि उसके तक भी पता चल क्योंकि उसको भी पता चल गया था कि महिका की जॉब चली गई है। लेकिन जहां पर महिका उसको बिल्कुल भी रिवील नहीं होने देती कि वो जॉबलेस हो चुकी है। वो ऐसे जताती है कि मानो अभी भी उसका काम बड़े अच्छे से चल रहा है, लेकिन जहां पर वो काफ़ी इमोशनल होती है। वहीं दूसरी ओर हमें रघु को एक पार्टी में दिखाया जाता है, वहां पर उसके फादर भी मौजूद थे, लेकिन जहां पर भी वो एक दूसरे के साथ बहस करने लगते हैं और इन लोगों की जो बहस है काफ़ी लॉन्ग चलती है। इसके बाद हमें अगले दिन दिखाया जाता है कि विक्टर की कैंसर की वजह से मृत्यु हो गई है और टीवी न्यूज़ पर उसी के चर्चे हो रहे हैं और जहीं पर सभी जो बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ एक्ट्रेस हैं उसको श्रद्धांजलि दे रहे हैं और वो उसके बारे में बहुत अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं। कोई तो कह रहा है कि ये बहुत बढ़िया मूवीज़ बनाते थे, कोई कह रहा था कि इनका नेचर काफ़ी अच्छा था। लेकिन दूसरी तरफ इसका बेटा रघु वर्मा काफ़ी खुश था क्योंकि उसकी सारी जायदाद, क्योंकि अपने बाप की सारी जायदाद का वो मालिक बनने वाला था। लेकिन कहानी में जहाँ पर ट्विस्ट आता है, जहाँ पर ट्विस्ट ये होता है कि रघु को पता चलता है कि उसकी जो सारी जायदाद है उसकी मालिक कोई महिका आनंदी नाम की लड़की है और महिका आनंदी उसके बाप की सेकंड वाइफ थी। अब जहाँ पर रघु का पूरी तरह से दिमाग घूम जाता है और महिका आनंदी वही लड़की थी जिसने इसकी मूवी के बारे में रिव्यू किया था और जहाँ पर ये जो न्यूज़ है वो टीवी के ऊपर भी टेलीकास्ट की जा रही थी। वहीं पर महिका आनंदी को भी काफ़ी मैसेज आते हैं और इस बारे में पता चल जाता है। वहीं पर दूसरी ओर हमें रघु को दिखाया जाता है जो जहां पर काफ़ी परेशान था। वहीं पर उसकी गर्लफ्रेंड जैस्मीन भी थी जो उसको सलाह देती है कि तुम रघु वर्मा हो और तुम बड़ी बड़ी चुनौतियों से लड़ चुके हो और जे तो तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं। वो उसको सलाह देती है कि तुम उस लड़की को अपने स्टूडियो में बुलाओ और जहां पर उसके साथ डील करो क्योंकि उसको मूवीज़ के बारे में तो कुछ भी नहीं पता होगा और तुम उसके साथ ऐसे रिएक्ट करो कि सब कुछ तुम ही उसे सिखाने वाले हो क्योंकि तुम उसके बड़े भाई हो। इसके बाद ऐसा ही होता है। महिका आनंदी को अब वो लोग अपने ऑफिस में बुलाते हैं जहां पर रघु उसके साथ बातें करता है और उसको समझाने लगता है कि देख तू इस इंडस्ट्री में नहीं है, तुझे नहीं पता फिल्में कैसे बनानी है, मैं तेरा बड़ा भाई तुझे अच्छे से गाइड करूंगा और तुझे बताऊंगा कि कैसे फिल्मों को डायरेक्ट किया जाता है, कैसे शूट किया जाता है। यहीं पर जो महिका आनंदी थी हमें, लेकिन जहाँ पर महिका आनंदी को अचानक ही उसकी बातों में, लेकिन लेकिन जहीं पर उसको, लेकिन जहीं पर महिका आनंदी को उसकी बातों से पता चल जाता है कि ये मेरा यूज़ करने के लिए ये सब कुछ बोल रहा है। महिका आनंदी अब उसके साथ, महिका आनंदी अब उसके साथ बहस करने लगती है और जहाँ पर वो और जहाँ पर वो उसको गुस्से गुस्से में कह देती है कि मैं अकेले काम करूँगी और तुझसे भी बहुत बड़ी मूवीज़ बनाकर दिखाऊंगी। वहीं पर हमें एक पास्ट का सीन दिखाया जाता है जब रात को महिका आनंदी विक्टर से मिली थी और जहां पर विक्टर ने रिवील किया था कि वो उसका बाप है और वो भी बहुत जल्द मरने वाला है और जहां पर उसने ये भी रिवील किया था कि वो बहुत जल्द, और जहां पर विक्टर ने उसको ये भी बताया था कि तुझे बहुत बड़ी फिल्में बनानी है जो कि मैं पहले बनाया करता था। इसके बाद हमें एक एक्टर दिखाया जाता है जिसका रघु वर्मा के साथ एक मूवी का शूट चल रहा था, लेकिन वो अब इस मूवी को करने से ना कर देता है। जहीं पर रघु वर्मा उसके पास आता है, वो उसको समझाता है कि अगर तू इस मूवी को नहीं करेगा तो कोई और बंदा इस मूवी को कर लेगा, लेकिन अगर तू इस मूवी को कर लेता है तो बहुत सारे जो टीवी एड्स हैं जो तुझे प्रमोशंस मिलने वाले हैं वो सब तेरे ही होंगे और इस मूवी में करने में तेरा ही फ़ायदा है। इसीलिए वो इस मूवी को करने के लिए मान जाता है। इसके बाद इस मूवी के लिए उद्घाटन किया जाता है और ये खूब एंजॉय करते हैं। और गाइस इसी के साथ ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी वाला बटन प्रेस करें और ऐसे ही वीडियोस के लिए बने रहिए हमारे साथ। Thank you.